नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 10 general knowledge के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दोस्तों हमारा ये जो चैनल है इस पर army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF और आईटीबीपी जैसे ये अदर डिफेंस एग्जाम्स हैं, इनकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कराई जाती है। अगर आप दोस्तों इनमें से किसी भी फोर्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों हम जो क्वेश्चंस चुनते हैं अपने चैनल पर वो आपके लिए इन्हीं जॉब की जॉब से रिलेटेड क्वेश्चंस चुन के आपके लिए लेकर आते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा आज का, भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादन किस राज्य में की जाती है? ऑप्शन हैं आपके Maharashtra, option B Kerala, option C Tamil Nadu and option D Karnataka. तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए मक्का, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी चावल एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में ऊर्जा उत्पादन से भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक भागीदारी है। ठीक है, तो ऑप्शन है आपके ताप विद्युत की, ऑप्शन बी जल विद्युत की, ऑप्शन सी सौर ऊर्जा की एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए ताप विद्युत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है, कौन सा केंद्र है? तो क्वेश्चन नंबर फोर के ऑप्शन हैं आपके option A Narora, option B Kakrapar, option C Tarapur and option D Maharashtra. तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option C Tarapur. Next question ले लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई? भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए दार्जिलिंग में, ऑप्शन बी चेन्नई में, ऑप्शन सी कोलकाता में या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए दार्जिलिंग में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से और हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे और होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में सर्वाधिक लोहा पैदा करने वाला राज्य है। भारत में सर्वाधिक लोहा पैदा करने वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Chhattisgarh, option B Uttar Pradesh, option C Karnataka and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा option A Chhattisgarh. Next question आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का सर्वाधिक जस्ता उत्पादक राज्य है। भारत का सर्वाधिक जस्ता उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ऑप्शन है आपके option A Karnataka, option B Gujarat, option C Maharashtra and option D होगा आपका राजस्थान। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा आपका option D Rajasthan. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Uttarakhand, option B Jammu Kashmir, option C Orissa and option D होगा दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर कौन सा होगा? Option C Orissa. Next question आता है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में सर्वाधिक हीरा निम्न में से किस स्थान से निकाला जाता है? भारत में सर्वाधिक हीरा निम्न में से किस स्थान में निकाला जाता है? ऑप्शन है आपके option A Panna, option B Jaipur, option C Quilon and option D Golconda. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है option A Panna. Next question आता है हमारा और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, भारत में स्वर्ण कहाँ पाया जाता है? भारत में स्वर्ण यानी कि दोस्तों सोना, गोल्ड कहाँ पाया जाता है? तो ऑप्शन है आपके option A Kolar, option B Panna, option C Motipura and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए कोलार। तो ये थे दोस्तों आज के वीडियो के दस क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके डिफेंस के एग्जाम्स के लिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी आपके लिए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो thank you for watching दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।